हेलो फ्रेंड कैसे हो आप लोग फ्रेंड मैं उमीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और एकदम सोष्थ होंगे तो फ्रेंड जैसा कि आपको पता है कि 2023 का इंडिंग होने वाला है 2023 समाप्त होने वाला है तो मैंने सोचा कि एक लास्ट वीडियो 2023 के अंदर भी छोड़ दिया जाए क्योंकि आप लोग का All Android स्मार्टफोन के उपर कुमेंट आ रहा था All Android स्मार्टफोन के उपर आप लोग का ये भी कुमेंट था कि सर आप कोई ऐसा वीडियो बनाओ जिस वीडियो से किसी भी मोवाईल का लौक हम लोग तोड़ सकें ये मातर दो वंदे का कुमेंट आया था और वो दोनों वंदे पता नहीं क्या हैं क्या नहीं है मुझे नहीं पता है लेकिन वो लो कुमेंट बहुत अच्छा की है मुझे पसंद आया है और उसी कुमेंट के नुसार आज मैं आप लोग को बताऊंगा और सिखाऊंगा कि अगर आपके पास दुनिया में कोई भी Android स्मार्टफोन है दुनिया का कोई भी Android स्मार्टफोन है आपका वो Android स्मार्टफोन इस मैथेट से अनलोक होगा और वो भी विदाव डाटा लॉस होगा चाहे आपके पास रेडमी है वीवो है, ओपो है, सेमसिंग है रेडमी है, या पोको है या OnePlus है, बट iPhone नहीं होना चाहिए अगर आपके पास iPhone भी है तो आप मेरे YouTube चैनल में जाके आप मेरा वीडियो देख सकते हो हमने iPhone के उपर भी वीडियो बनाके YouTube में छुर रखा है और अगर आपके पास iPhone नहीं है iPhone के अलावा भी कोई phone आप यूज करते हो इस वीडियो को जब आप open की हो तो आपको परिशान होने की आवे सकता नहीं है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको फुल वीडियो में आपको हम दिखाएंगे और सिखाएंगे कि कैसे आपको अपना mobile का lock तोरना चाहिए वो किसी भी company का क्यों नहीं हो तो आये फ्रेंड में बिना time लिये ही इस interested वीडियो को श्टार्ट करता हूँ अगर आप लोग भी मेरे YouTube चैनल पे नए हो तो मेरे YouTube चैनल को सब्स्राइब करके ब्लैकन प्रेस कर लिजेगा ताकि ऐसा वीडियो में बनाता रहा हूँ आप लोग के पास पहुंशता रहे फ्रेंड जब आपका फोन इस तरह से लोक हो जाए और अनलोक नहीं होड़ा है आप लोग क्या करते हो सर्वीस सेंटर या किसी रिपेर मुएल दुकांदार यहीं दू जगा जाते हो दोनों जग आपका फोन अनलोक हो जाता है लेकिन पैसा लगता है और फोन का डाटा भी लगता है आपको पता होना चाहिए यह बात सर्वीस सेंटर वाले डाटा नहीं छोड़ेंगे या किसी रिपेर मुएल दुकांदार वालों के पास जाओगे वो लोग पैसा लेंगे और आपके फोन में क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे कभी नहीं दिखाएंगे यह बात आपको पता होना चाहिए लेकिन आज मैं बिना पैसा चार्ज किये बिना आप से कुछ लिए दिये आपको इस वीडियो में सिखाएंगे और बताएंगे कि कैस से आपको अपना मुवाइल का लौक तोड़ना है चाहे वो किसी भी कमपनी का क्यों नहीं हो तो फ्रेंट सबसे पहले जब आप अपने स्कीन के उपर है स्वीपप कीजिएगा तो आप देखिएगा कि आपको इमर्जेंसी कॉल के अलावा कहीं भी कोई कोई और सबसे उसके जब पता है कि यहाँ पर सिर्फ इमर्जेंसी कॉल पर क्लिक और जब हम है और अघर नहीं भी पता है तो आप जान लो वह कोड है अस्टार हेज 8 डवन लाइन और हेज मैं ने भी हेज क्लिक नहीं किया मैं आपको बता रहा हूँ कि यह कोड अस्टार है डवन लाइन हेज पर जब आप सारा option आपको दिख रहा है तो आपको confuse नहीं होना है कि आप हम कौन सा option पे क्लिक करने और कैसे बर्ग करने आप इस वीडियो में बने रही है फ्रेंड लाश्ट तक आपको खुद बखुद सारा बर्ग समझ में आ जागा सबसे पहले आपको चौथा नंबर option पे क्लिक करना है जो automatic test के नीचे है manual test यहाँ पे manual test पे क्लिक करने के बाद first पे छोड़ देना है second page पे आना है जो है device diving device diving में आने के बाद सबसे पहले आपको gyroscope दिख रहा होगा friend g sensor के नीचे gyroscope पे क्लिक करना है और graph जो उपर आपको दिख रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है और इसको 10 second तक छोड़ देना है running करते हुए 10 second तक न ज़्यादा न कम अगर यह 10 second बिना रुके हुए running कर लेता है friend तो आपका total का total जो भी FRP code है वो तूट जाएगा तो आप देख सकते हो कि यह 10 second से भी उपर हो चुका है तो अब हम इसको back कर लेंगे उसके बाद हमको check करना है कि मेरा sensor active है या deactivive है तो हम इसको फिर से back करेंगे और gyroscope के just उपर आप देख सकते हो friend कि यहाँ पे आपको दिख रहा है G sensor और नीचे M sensor जानकारी के लिए बता दूँ phone का main sensor होता है G sensor तो हम G sensor पे click करेंगे और G sensor जो उपर दिख रहा है वहाँ पे हम click करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ वी कि G sensor के पास 3 angle है 3 का 3 बहुत तेजी से running कर रहा है इसका मतलब साफ है कि इसका sensor अभी तक active है क्योंकि यह अगर deactiv होता तो running नहीं करता है यह बात तो आपको बहुत अच्छे स्पता है जब आपका sensor active होगा तो आप समझ जाना कि हमारा जो unlocking का process चलेगा वो बहुत तेजी से आपके phone में बर्थ करेगा तो अब हम इसको back कर लेंगा फिर से चले जाएंगे gyroscope पे second number option आपको दिख रहा है gyroscope self test का यह test आपको देना है और यहाँ पे आपको ध्यान से भी देखना है बहुत सारे phone में यहाँ पे start करने का option होता है लेकिन यहाँ पे start करने का कोई option नहीं है तो भी यहाँ पे direct click करेंगे और check करेंगे कि हमारा pass आता है कि fail pass आना चाहिए fail नहीं आना चाहिए अब देख सकते हो कि मेरा pass आया एक बार में अगर आपका fail भी आता है friend तो आप continue try करते रहिएगा pass आएगा जरूर आएगा friend अब इसको आप back कर लीजेगा आप देख सकते हो कि मैं जो भी work किया हूँ उसमें pass आ रहा है और इसी pass की आपको भी आवे सकता है data display यहाँ पे आपको click करके check करना है कि आपका data कैसे safe होगा और कैसे safe नहीं होगा जो आपको मैं बताता हूँ यह तीन नमबर वाले option पे data display पे आपको click करना है और यह जो आप देख रहे हो friend x, y, z, red, green, blue इसको नीचे तक 30 तक increase होने दीजे recover होने दीजे अगर यह 30 तक बीना रुके हुए recover हो जाता है friend तो आपका data total का total safe हो जाएगा जो मैं video के end में आपको जरूर दिखाऊँगा 30 पलस हो चुका है अब हम इसको back कर लेंगे अब हमारा last single work और last work sensor self test and celebration आपका data भी complete हो चुका है और phone unlock होने वाला है बस कुछ second का दे रहे friend तो sensor self test and celebration पे हम click करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो friend कि यहाँ पर दो option है अगर आपके phone में 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, 7 है, 8 है, 9 है, 10 है सब को start कर दीजे वो yellow color का हो जाएगा start होगा तो और कोई भी एक pass आगी है na friend तो आपका काम बन गिया आपका phone unlock हो चुका होगा वो भी without data loss हो चुका होगा तो जैसा कि यहाँ पर दो option है, मेरे पास तो हम दोनों को start करेंगे आपके पास जितना भी आप सब को start कर दीजे लेकिन इस phone में दो option है तो हम दोनों को start करेंगे एक pass का wait करेंगे, देखिए yellow color का हो चुका है उपर fail नीचे pass हम बटन पर किलिक करेंगे, यदि आपके phone में sweep up का option है, तो sweep up किजे लेकिन home से ही, यहाँ पर home बटन है हम home बटन पर किलिक करते हैं और आप देख सकते हो friend की सच में ये phone unlock वो भी without data loss आप देख सकते हो friend अपनी आखों से एक भी data इसका delete नहीं हुआ है, total का total data safe है और मैंने कैसे safe किया वो भी मैंने आपको बताया, तो I hope friend कि मैंने आपका पैसा बचाया, समाई बचाया data बचाया, और phone भी unlock कराया, तो अगर ये मेरे वीडियो आपको पसंद आया होगा friend, तो मेरे YouTube चैनल को subscribe करके black and paste कर लिजेगा और आपके पास किसी भी कंपनी का एंड़ाइडा स्माटफोन है, lock हो चुका है lock नहीं हो रहा है, आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हो, मैं आपका पूरा मदद करूँगा friend, तब तक के लिए बैबाई thanks for watching